बीएड पात्रता विवाद को लेकर के जो फैसला है उसकी कहीं ना कहीं अब उल्टी गिनती शुरू हो गई है। स्वागत है आपका अपने ही यूट्यूब चैनल BEERU ACADEMY पर। पूरी तरीके से बात करेंगे कि जो बीएड पात्रता विवाद को लेकर के सुप्रीम कोर्ट में आर्डर रिजर्व है, आखिर उसका फैसला किस किस आधार पर क्या क्या हो सकता है। देखिए डियर, पूरे वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा, सारे डाउट एक ही वीडियो पर क्लियर कर देंगे। आपकी कोई क्वेरी, कोई सवाल अगर रह जाता है तो कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकती हैं आप। देखिए डियर, आपको पता है कि माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा b.ed vs btc का जो मैटर है पूरी तरीके से इसका ऑर्डर रिजर्व हो चुका है। अब इसके क्या-क्या फैसले हो सकते हैं, केवल इस पर बात करेंगे। देखिए डियर, पहला फैसला ये हो सकता है इस समय कि जो स्थिति अभी चल रही है प्राथमिक शिक्षक भर्ती में, वही सेम कंडीशन को अप्लाई कर सकता है माननीय सुप्रीम कोर्ट। यानी कि प्राथमिक में कोई भी वैकेंसी किसी भी राज्य में आ रही है तो दोनों पूरी तरीके से पात्र होंगे, चाहे वो बीएड के छात्र हों या बीटीसी के छात्र हों, जैसा कि अभी चल रहा है। पहला फैसला माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये दिया जा सकता है। दूसरा फैसला ये दिया जा सकता है माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि जो बीटीसी होगा सिर्फ और सिर्फ उसी का प्राथमिक में अधिकार होगा। दूसरा फैसला माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये दिया जा सकता है। तीसरा फैसला ये दिया जा सकता है कि प्रथम वरीयता में बीटीसी को रखें और दूसरी वरीयता में बीएड साथियों को रखें। और चौथा फैसला ये हो सकता है डियर कि कुछ सीटें आप कह सकते हैं बीटीसी के लिए अलग से रिजर्व कर ली जाए और कुछ परसेंट में सीटों में ओपन रखा जाए, यानी कि उनमें दोनों डीएलएड और बीएड दोनों के साथी उसमें एलिजिबल हों। और पांचवा जो फैसला है वो ये दे सकती है माननीय सुप्रीम कोर्ट कि राज्य सरकार की सहमति पर छोड़ दिया जाए, जिसको जिस हिसाब से प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए जो पात्रता बनानी है उसको छोड़ दिया जाए, बशर्ते उसके लिए एक रूल ये होना चाहिए कि जिस राज्य में इतने परसेंट से ज़्यादा डीएलएड के छात्र हैं वहाँ पर नहीं किया जाएगा, बाकी अगर छात्र कम हैं तो वहाँ पर बीएड को किया जा सकता है। अब पांच आधार पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला हो सकता है। अब कुछ साथियों के ये कमेंट आ जाएंगे, अभी करने लगेंगे कि साहब इसमें आपने केवल बीएड बीटीसी की जो बात की है वो पांचों जगह है। देखिए डियर, बीटीसी की जो विवाद है ये बीएड पात्रता विवाद है डियर। बीटीसी तो प्राथमिक में रहेगा ही रहेगा, वो पांचों स्टेज में रहेगा, उसको कहीं से आप हटा नहीं पाएंगे क्योंकि वो केवल प्राथमिक के लिए बना है। और जो बीएड है ये मामला केवल बीएड के अगेंस्ट जो है कहीं ना कहीं लेकर के माननीय सुप्रीम कोर्ट में इसकी सुनवाई हुई है। अब देखिए डियर, जो इसका दूसरा पॉइंट मैंने आपको बताया था कि या तो बीएड और बीटीसी दोनों रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर बीटीसी को ही जिता दिया जाता है और बीएड को भी नहीं जिताया जाता, ये भी डिसीजन सत्य है, लेकिन जिस डिसीजन में काट फांस हो सकती है वहां पर बात करेंगे।
देखिए डियर, अगर यहाँ पर यह बात की जाए कि btc को प्रथम वरीयता माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिया जाएगा और बीएड को सेकंड वरीयता दिया जाएगा, तो मैं आपको बता दूं इससे बीएड के साथियों को कोई लाभ नहीं होगा। जैसे प्रथम वरीयता का मतलब ये होता है कि जैसे मान लीजिए किसी प्रदेश में पचास हज़ार शिक्षक भर्ती आई और वहाँ पर डीएलएड के छात्र पहले से ही सात लाख या छः लाख हैं, तो उन्हीं में वो सीटें भर जाएंगी, तो डीएलएड को द्वितीय वरीयता से भी कोई लाभ दिखता नहीं है। वर्तमान में बात कर लें उत्तर प्रदेश की, दो हज़ार सत्रह बैच के बाद btc के बाद आज तक प्राथमिक में भर्ती नहीं आई। सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, चार, पाँच बैच रन कर चुके हैं और प्रत्येक बैच में डेढ़ लाख से ऊपर कहीं ना कहीं डीएलएड के साथी हैं। तो आप मान सकते हैं प्रथम वरीयता अगर दी जाएगी तो डीएलएड के ऑलरेडी साढ़े सात आठ लाख अभ्यर्थी हो जाते हैं, तो इससे भी फायदा नहीं होगा। लेकिन अगर जो राज्य सरकार की सहमति वाला आर्डर आता है माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि राज्य सरकार चूंकि स्वतंत्र कर दिया जाए, समवर्ती सूची का ये मैटर है तो राज्यों पर छोड़ दिया जाए, तो देखिए इस पर भी पुनः विवाद हो सकता है, क्योंकि इसी तरीके की विवाद से ही राजस्थान की जो जोधपुर हाईकोर्ट वाला डिसीजन है वो इसी की भेंट चढ़ा था। हालांकि उसमें कल परसों फिर से एक अहम कहीं ना कहीं ऑर्डर जरूर आया है कि बीएड में जो छः माह के ब्रिज कोर्स किए अभ्यर्थी हैं उनको पुनः प्राथमिक शिक्षक भर्ती में एलिजिबल किया गया है, लेकिन उसमें कुछ तथ्य हैं जिनको छुपाकर हाईकोर्ट में पेश किया गया है और इसीलिए वो बीएड साथियों की तरफ वो डिसीजन आया है। चूँकि आपको बता दें जो दो हज़ार इक्कीस का रीट का एग्जाम हुआ था मेरे साथियों, उसमें बीएड के अभ्यर्थियों के फॉर्म ही नहीं फिल करवाए गए थे, पूरी तरीके से रोक लगा दी, दी थी माननीय सुप्रीम कोर्ट ने। हालांकि बाद में वो मामला हाईकोर्ट से होता हुआ सुप्रीम कोर्ट पहुंचा और सुप्रीम कोर्ट ने उनके रिजल्ट पर रोक लगाई। तो चाहे डिसीजन जिस भी आधार पर अभी आया हो, अभी बीएड के जो साथी हैं वो प्राथमिक शिक्षक भर्ती में एलिजिबल नहीं है, क्योंकि उन्होंने पहले फॉर्म ही नहीं फिल किया था और किसी में अगर इक्कीस में फॉर्म फिल किया था तो उनका रिजल्ट नहीं निकाला गया था माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। तो देखिए ये जो, जो पांचों फैक्ट मैंने आपको बताए हैं, इस आधार पर सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन है वो आ सकता है। लेकिन अब इसमें कुछ साथी ये भी कह सकते हैं कि सर अगर मान लीजिए बीएड को प्राथमिक से सुप्रीम कोर्ट के द्वारा हटा दिया जाता है, देखिए सुप्रीम कोर्ट में जो मैटर है इसमें दोनों पक्षों की जो मजबूतियां हैं वो भी बता दें। जो बीएड का पक्ष मजबूत है वो कहीं ना कहीं एनसीटी और केंद्र सरकार की मदद से बीएड का पक्ष मजबूत है। बात करें अगर बीएसटीसी के पक्ष की तो राजस्थान जोधपुर का जो ऑर्डर है उस वही एकमात्र आधार है उनके पास। और दूसरा जो आप देखते हैं डीएलएड का जो एडमिशन होता है कहीं ना कहीं मिनिमम एलिजिबिलिटी वो इंटर के बाद भी कुछ राज्यों में डीएलएड बीएलएड के कोर्स संचालित किए जाते हैं, तो कहीं ना कहीं यह प्राथमिक स्तर के लिए है, इसलिए इसको कहीं से कोई बाहर नहीं करेगा। हर फैसले में btc प्राथमिक में जरूर शामिल रहेगा।
लेकिन जो बीएड होता है डियर, वो आप जानती हैं ये इंटरमीडिएट के बाद नहीं, जबकि ग्रेजुएशन के बाद होता है, यानी कि ये एक थोड़ा बड़ी डिग्री जरूर होती है। अब देखिए इस पर जो फैसला आएगा माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, अगर बीएड के अगेंस्ट में फैसला आता है तो आखिर बीएड के पक्ष में क्या मामला फिर से सरकार ले जा सकती है? एक परसेंट के लिए बात कर रहे हैं। जी हाँ, सरकार के पास पावर जरूर है कि वो बैक डोर से बीएड को प्राथमिक में फिर से एलिजिबल करा सकती है, क्योंकि जो एनसीटी का गजट है 28 जून 2018 वाला, उसमें कुछ जो रूल्स हैं उनको बनाने में, जो नियम हैं उनको बनाने में सही तरीके से प्रयोग नहीं किया गया है। ये कहकर एनसीटी के गजट को माननीय राजस्थान की जोधपुर हाई कोर्ट ने कहीं ना कहीं रद्द किया था, क्योंकि उसमें बातें मेंशन से काफ़ी ज़्यादा कि राज्यों से सलाह लेना है, जहां पर डीएलएड या बीटीसी के छात्र नहीं हैं वहां पर आप बीएड को शॉर्ट टाइम के लिए मेंशन कर सकते हैं। इस तरीके की कई बातें जो है सिफारिश की गई थी और हालांकि उसमें कुछ तथ्यों की अनदेखी की गई थी एनसीटी के द्वारा, इसी वजह से राजस्थान की जोधपुर ने उसको निरस्त किया था। लेकिन हो सकता है कि सरकार अगर फैसला अगेंस्ट में जाता है तो जो गड़बड़ियां रही थी उन सबको सही रूप से, सुचारू रूप से फिर से सही कराते हुए कहीं ना कहीं बैक डेट से, बैक दरवाजे से बीएड को प्राथमिक में केंद्र सरकार एनसीटी की मदद से पुनः शामिल करा सकती है। उम्मीद करता हूं सारे डाउट आपके क्लियर हुए होंगे। अब बीएड पात्रता विवाद को जो ऑर्डर है उसकी उल्टी गिनती शुरू हो गई है, क्योंकि आज दिनांक है 19 दिसंबर, उन्नीस जनवरी और 19 जनवरी 2023 है और 20 जनवरी 2030 तक इसका जो अंतिम आर्गुमेंट था, एसएलपीया थी सभी पक्षों की, वो लेनी है। और 20 जनवरी के बाद कभी भी माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये डेट जरूर अनाउंस की जा सकती है कि इस दिन बीएड पात्रता विवाद का जो फाइनल ऑर्डर है वो सुनाया जाएगा। तो कहीं ना कहीं उल्टी घड़ियां शुरू हो गई हैं। इस विवाद का जो निपटारा है वो बहुत जल्द होने वाला है। उम्मीदें यही हैं कि काफ़ी जल्द इसका जो ऑर्डर है वो सुनाया जा सकता है माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। पूरा वीडियो आपने देखा है। अब आपका कोई सवाल अगर रह गया है कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you, love you guys, Vande Mataram.